Welcome students, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Ooplar Guru पे। स्टूडेंट्स, बात करने वाले हैं पार्ट वन और पार्ट टू के बारे में, क्या कुछ नए लेटेस्ट अपडेट्स निकल के सामने आए हैं Patliputra UNIVERSITY के, क्योंकि आप सभी स्टूडेंट्स को बता दें जो सेशन बीस तेईस है और सेशन जो उन्नीस बाईस है, बहुत तरह के यहाँ पे क्वेश्चंस सभी स्टूडेंट्स के पास हैं, तो उसी के बारे में आज बात करने वाला आज इस वीडियो में। जितने भी तरह के सवाल आप सभी छात्र छात्राओं के पास आप लोगों ने जो मुझे पूछे हैं उसका आंसर देने वाले हैं, और खासकर ये स्टूडेंट्स के लिए का, उन बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि स्टूडेंट्स कंफ्यूज हैं जिसके बारे में उसका आंसर आज देने वाले हैं। और क्या कुछ नए अपडेट्स निकल के आए हैं पार्ट यहाँ पे टू और पार्ट थ्री, यानी कि जो स्टूडेंट्स पार्ट टू और पार्ट थ्री में एडमिशन लेने वाले हैं, जैसे कि अगर आप बीस तेईस के स्टूडेंट्स हैं तो आपका पार्ट टू में एडमिशन होने वाला है और पार्ट थ्री में एडमिशन होने वाला है यहाँ पे उन्नीस बाईस सेशन का। तो दोनों सेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है ये, तो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखें और आगे बढ़ाएं। उससे आगे बढ़े उससे पहले आपको बता दें कि हमारे इस चैनल पे Patliputra UNIVERSITY से रिलेटेड सभी के सभी अपडेट सबसे पहले दिए जाते हैं। नहीं अभी तक जुड़े हुए हैं तो जुड़ जाएं और नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर लें हमारे इस चैनल को, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। स्टूडेंट्स, आप सभी को एक बात बता दें कि पार्ट टू और पार्ट थ्री की जो एडमिशन प्रक्रिया है वो पूरी कर ली गई है, लेकिन ऐसे बहुत से कॉलेजेस हैं जिसमें कि अभी भी एडमिशन की प्रक्रिया पूरी नहीं हुई है। ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हैं जब वो दूसरे छात्रों को देखते हैं कि इनका पार्ट टू या फिर पार्ट थ्री में एडमिशन हो गया है, तो वो कंफ्यूज होते हैं कि अभी तक उनका एडमिशन नहीं हो पाया है, तो क्या उनका एडमिशन छूट गया, उसका उनका एडमिशन का डेट छूट गया। तो स्टूडेंट्स ऐसा नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जिसमें कि एडमिशन नहीं हुआ है, बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जिसमें एडमिशन होते होते एडमिशन को रोक दिया गया है, क्योंकि कुछ सर्वर इशूज़, जैसे कि ऑनलाइन एडमिशन होता है, कुछ सर्वर इशू, उसी में से एक त, एक तरह से आप लोग का यहाँ पे एक नोटिस अभी दिखाने वाले हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे स्टूडेंट्स देख सकते हैं, ये बीडी कॉलेज पटना का यहाँ पे एक नोटिस है। स्नातक पार्ट टू और पार्ट थ्री में चल रही ऑनलाइन नामांकन प्रक्रिया को सर्वर में आई तकनीकी खराबी के कारण अगले आदेश के लिए स्थगित किया जाता है। ऐसे में अगर इस कॉलेज के स्टूडेंट्स बाकी कॉलेजों को देख के अगर कंफ्यूज होते हैं, या फिर अगर मान लेते हैं आपका बीडी कॉलेज नहीं, आपका कोई और कॉलेज है और आपका अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है, तो स्टूडेंट्स इसमें परेशान होने की कोई बात नहीं है, क्योंकि जो आपके एडमिशन्स हैं वो दोबारा से स्टार्ट होने वाले हैं और अभी भी एडमिशन्स हो रहे हैं, अभी ऑनलाइन एडमिशन्स हो रहे हैं। और सभी स्टूडेंट्स को बता दें आपके रिजल्ट्स आने के बाद सभी के सभी एडमिशन्स को दोबारा से यहाँ पे लिया जाने वाला है। दोबारा से का मतलब जिनका एडमिशन अभी तक नहीं हुआ है उनका एडमिशन दोबारा से कंटिन्यू होने वाला है, क्योंकि अभी पूरा का पूरा Patliputra UNIVERSITY का फोकस आपके रिजल्ट्स के ऊपर है। रिजल्ट्स दो से तीन दिनों के अंदर जारी होने वाला है। आप सभी का रिजल्ट्स आज चौदह तारीख है, और जैसा कि आप लोगों ने अगर हमारे पिछले वीडियोज़ में देख रहे हैं तो उसमें बताया गया था आपके जो एग्जामिनेशन कंट्रोलर है महेश मंडल द्वारा कि होली से पहले आप सभी स्टूडेंट्स का जो रिजल्ट है उसको जारी कर दिया जाएगा और बिल्कुल यहाँ पे वैसा ही किया जाएगा और ज़्यादा वक्त नहीं बचा है यहाँ पे, तो सभी स्टूडेंट्स रेडी रहें। और अगर यहाँ पे एडमिशन को लेकर के कन्फ्यूजन में है तो उसका कन्फ्यूजन अभी यहाँ पे ना सोचें, क्योंकि अभी पूरा का पूरा Patliputra UNIVERSITY का जो पूरा ध्यान है वो आपके रिजल्ट्स के ऊपर है, क्योंकि रिजल्ट्स जारी करना है दोनों सेशन का, यहाँ पे आपका जो उन्नीस बाईस सेशन है उसका और आपका जो बीस तेईस सेशन है उसका। तो सभी स्टूडेंट्स के लिए उनके रिजल्ट्स के लिए बेस्ट ऑफ लक है। अगर आपके पास अभी भी कोई क्वेश्चन है या फिर हो सकता है कि आप सभी स्टूडेंट्स के कॉलेजेस में एडमिशन की प्रक्रिया चल रही हो, तो सभी स्टूडेंट्स को हमारा जो Telegram और WhatsApp ग्रुप है उसको ज़रूर ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि वहाँ पे आप सभी के कॉलेजेस के जो नोटिसेज हैं, क्योंकि एक यूनिवर्सिटी का नोटिस अलग होता है और कॉलेज का नोटिस अलग होता है, और हर कॉलेज में अलग अलग डेट पे जो एडमिशन है उसकी प्रक्रिया की जाती है। तो सबका जो सेपरेट कॉलेज का जो नोटिस होता है वो हमारे Telegram और WhatsApp ग्रुप में डाला जाता है, तो दोनों को ज़रूर ज्वाइन करके रखें। और जो भी आपके सब्जेक्ट में आपके प्रोफेसर द्वारा जो भी पढ़ाया जाता है तो सारे के सारे वहाँ पे आपके क्लासमेट्स होते हैं, चीज़ें डिस्कस करते हैं, तो सभी चीज़ों से अपडेटेड रहने के लिए दोनों को ज़रूर ज्वाइन करें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों का यहाँ पर लिंक मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन में जाके दोनों को ज़रूर ज्वाइन करें। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और शेयर भी ज़रूर कर दें इस वीडियो को। मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसी कोई भी अपडेट आता है उसके साथ, और अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल से भी ज़रूर जुड़े रहें। सबसे अगला अपडेट यहाँ पे आने वाला है आपके रिजल्ट्स को, आपके रिजल्ट्स के संबंधित, या फिर उससे पहले भी अगर कोई अपडेट आता है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपडेट कर दिया जाएगा। तो सभी स्टूडेंट्स चैनल में सभी के सभी अपडेट्स पाने के लिए चैनल से जुड़े रहें और नीचे सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। जैसे कोई भी अपडेट जारी होता है Patliputra UNIVERSITY से आपके लिए, उसके साथ तब तक के लिए नमस्कार।